हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है एक बार फिर से नए वीडियो में। और आज इस वीडियो में बात करेंगे किसान भाइयों के लिए प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि का, यानी 2024 और 18वीं किस्त इस दिन होगी जारी। आज हम इस वीडियो में हम बात करेंगे कौन से ऐसे किसान हैं जिनको यहाँ पर 2000 रुपये मिलेगा और कौन से ऐसे किसान हैं यहाँ पे उनको 4000 रुपये की किस्त का लाभ यहाँ पे मिलने वाला है। दो महत्वपूर्ण आपको कार्य करना होगा अगर आप प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि का पैसा लेना चाहते हैं। यहाँ पे आपको सत्रहवीं किस्त जो जारी की गई थी वो आपको जारी की गई थी यहाँ पर जून महीने में। तो अब आगे आने वाली अठारहवीं किस्त कब जारी होगी आज इस वीडियो में जानेंगे। वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। अगर आप एक किसान हैं और प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि का आप लाभ ले रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए महत्वपूर्ण है। अगर आप किसी तरह से आपको पंद्रहवीं किस्त, सोलहवीं किस्त, सत्रहवीं किस्त का लाभ नहीं मिला है तो आपको कैसे मिलेगा, क्या काम करने पड़ेंगे, वो हम आज इस वीडियो में समझेंगे। इसलिए वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा ताकि आपको सारी जानकारी मिल सके। फ्रेंड्स, अगर बात करें किसानों के लिए सरकार की तरफ से यहाँ पर चार महीने के अंतराल पर आपको दो हज़ार रुपये की किस्त, यानी साल में बात की जाए तो छः हज़ार रुपये की रकम आपके खाते में ट्रांसफ़र की जाती है। यदि राशि पूरे साल में तीन किस्तों में सीधे जो किसानों के खाते में जमा की जाती है वो पात्र किसानों को दी जाती है। यानी आपके पास सरकार की तरफ से जो क्राइटेरिया है वो आपको पूरा करना होगा। इसके लिए आपके पास सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है कि आपके पास खेती योग्य ज़मीन होनी चाहिए। अगर आप कृषि योग्य ज़मीन नहीं है तो आपको यहाँ पर लाभ नहीं मिलेगा, क्योंकि प्लॉटिंग की ज़मीन पर आपको यहाँ पर प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि का पैसा नहीं दिया जाएगा, क्योंकि वह खेती में यू, यूज नहीं होती है जो ज़मीन, उसके लिए सरकार आपको रकम नहीं देगी। तो सबसे महत्वपूर्ण ये है। दूसरा, आपके पास जो लघु किसान हैं, सीमांत किसान हैं, उन्हीं को यह किस्त जारी की जाती है। जिनके पास दस बीघे से ज़्यादा ज़मीन है या उनके पास चार पहिया वाहन है, ऐसे नागरिकों को, या जिनके पास सरकारी नौकरी है या आप सरकारी नौकरी से रिटायर हुए हैं, तो ऐसे किसानों को सरकार की तरफ से यह लाभ नहीं दिया जाएगा। ये लघु एवं सीमांत किसानों को यह लाभ दिया जाता है जिससे वो अपनी खेती बाड़ी में उनकी मदद हो सके। केंद्र सरकार देश के करोड़ों किसानों को आर्थिक रूप से मजबूत करने के लिए प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना चला रही है। इस योजना के तहत किसानों के खाते में अब तक सत्रहवीं सत्रह किस्तों का पैसा भेज चुकी है। अब तक देश के लगभग 12 करोड़ किसानों को इस योजना का लाभ मिल चुका है। अब अगली आने वाली किस्त का इंतजार आपको बेसब्री से है। तो ऐसे में अठारहवीं किस्त किसके तौर पर, यानी किसानों को दो हज़ार रुपये की जो रकम भेजी जाएगी वो आपको कब तक मिलेगी, अगर इसकी बात करें तो मीडिया रिपोर्ट्स की माने या आप अपने से कैलकुलेशन भी कर सकते हैं, क्योंकि सत्रहवीं किस्त जो जारी की गई थी वो आपकी जारी की गई थी जून में। अब जून के बाद आता है जुलाई, जुलाई के बाद आता है आपके अगस्त, अगस्त के बाद सितंबर, सितंबर के बाद अक्टूबर, यानी अगस्त और सितंबर ये दो महीने हैं। सितंबर के लास्ट में, अगस्त सितंबर के लास्ट में, और वहीं बात करें अक्टूबर की फर्स्ट या सेकंड वीक में आपको लाभ मिल जाएगा जो प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि का है। जैसे कि अगर बात करें यहाँ पर रबी की फसल की बुआई के लिए सरकार की तरफ से सीजन वाइज आपको यह धनराशि जारी करती है, तो ऐसे में सितंबर या अक्टूबर में किस्त आपको यहाँ पर मिल जाएगी। कुछ रिपोर्ट्स के अनुसार अगर बात करें तो प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि की अगली किस्त के पैसे नवंबर में भी जारी हो सकते हैं। आपको बता दें, पीएम किसान योजना की अठारहवीं किस्त जारी होने से लेकर अब तक कोई आधिकारिक घोषणा नहीं की गई है। जैसे ही आपके PM Kisan Samman Nidhi की ऑफिशियल वेबसाइट पर भी डाटा इसका अपडेट कर दिया जाता है, पंद्रह दिन पहले आपके ऑफिशियल वेबसाइट पर यह बता दिया जाता है कि आपकी किस्त किस दिन जारी होगी, पूरे डिटेल में सरकार की तरफ से बता दिया जाता है। लेकिन यहाँ पे जो पिछली किस्त थी जो आपको जून में मिली थी, वो किस्त राइट टाइम पे मिली थी, यानी फरवरी में किस्त मिली थी, फरवरी के बाद जस्ट आपको जून में दे दी गई है। तो ये भी किस्त आपको अक्टूबर के फर्स्ट सेकंड वीक में आपको मिल जाएगी। ये जहाँ तक अपडेट सही आपको दिया जा रहा है, क्योंकि यहाँ पर जो अपडेट सरकार की तरफ से जारी होते हैं वही आपको यहाँ पे बताया जाता है। तो अगर आप किसान हैं और अगली किस्त का लाभ पाना चाहते हैं तो ऐसे किसानों को दो ज़रूरी काम कर लेना अनिवार्य है, नहीं तो आगे अगली किस्त का लाभ आपको नहीं मिलेगा, आपका पैसा अटक सकता है। आपको बता दें कि अगली किस्त का पैसा लेने के लिए किन शर्तों को पूरा करना होगा। इसके अलावा आप बेनिफिशियरी स्टेटस या लिस्ट भी चेक कर सकते हैं। जिन किसानों का नाम लिस्ट में है उनको आने वाली किस्तें मिल जाएगा। जिन किसानों को सत्रहवीं किस्त सोलहवीं किस्त का पैसा नहीं मिला है उन्हें PM Kisan Samman Nidhi की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर अपना ई के वाई सी कंप्लीट करना है, अपना भौतिक सत्यापन यानी अपनी जो डॉक्यूमेंट्स हैं ज़मीन के उनको वेरीफाइड कराना होगा lekhpal या कृषि विभाग में जाके, तभी आपको यह किस्त का लाभ मिल जाएगा। अगर आपके नाम में किसी प्रकार की त्रुटि है, बहुत सारे ऐसे किसान हैं जिनके नाम में PM Kisan Samman Nidhi के ऑफिशियल पोर्टल पोर्टल पर जो डाटा अपडेट है उससे मैच नहीं कर रहा है, जिसकी वजह से भी इनकी किस्तें रोक दी गई हैं। तो ये तीन किस्त तीन अगर आप अपडेट पूरा कर लेते हैं तो आपको आने वाली किस्त का लाभ मिल जाएगा। यानी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी अगर बात करें तो बीते जून महीने में उत्तर प्रदेश के वाराणसी में किसानों की सत्रहवीं किस्त का जो लाभ उनके खाते में सीधे एक क्लिक के माध्यम से भेज दिया था। वहीं सत्रहवीं किस्त का जो लाभ है वो किसान भाइयों को लगभग बीस हज़ार करोड़ रुपए की राशि बांटी गई थी। तो ऐसे में आपको सत्रहवीं किस्त और अठारहवीं किस्त दोनों का लाभ अगर लेना है तो आपके खाते में चार हज़ार रुपये भी मिल सकते हैं अगर आपके डॉक्यूमेंट्स पूरे कंप्लीट हैं। तो अभी तक आपने अपना डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट नहीं किया है तो वो कंप्लीट कर लें ताकि आने वाली किस्तें आपको मिल सकें। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। इसके अलावा आपके मन में कोई प्रश्न है तो कमेंट करिएगा। वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। नमस्कार।